Hello friends, welcome back to my channel. This is Ritesh. अगर आप फ्रेशर हैं और IT companies में जॉब करना चाह रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। एज ए फ्रेशर हमारा सबसे पहला क्वेश्चन ये होता है कि हम स्टार्ट कहाँ से करें। तो अगर आप फ्रेशर हो और अगर ज़ीरो पे हो और आप चाहते हो कि स्टेप बाय स्टेप आपको गाइडेंस मिले तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दो चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। सबसे पहला तो ये कि इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका बैकग्राउंड क्या है, आप किसी भी बैकग्राउंड से हो सकते हो। आपने B.Tech करी हो, चाहे आपने M.Tech करी हो, चाहे B.C.A, M.C.A, या फिर आपने कोई non technical degree भी की हो जैसे कि B.Com वगैरह। सेकंड नंबर पे इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका college क्या था। आप प्राइवेट कॉलेजेस से भी हो सकते हो या फिर आप गवर्नमेंट कॉलेजेस से भी हो सकते हो। आपका college Tier-1 college भी हो सकता है या फिर आपका college Tier-4 college भी हो सकता है। नंबर 3, ये वीडियो मैं इस माइंडसेट से बना रहा हूँ कि आप अभी फ्रेशर हो और आपका जो गोल है वो एक IT company में जॉब करने का या फिर इंटर्नशिप लेने का गोल है। गोल सेट करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है लाइफ में, क्योंकि गोल के हिसाब से ही हम अपने जर्नी को प्लान करते हैं कि हमें ये पहले ये काम करना है, फिर ये काम करना है, फिर ये काम करना है, एंड सो ऑन। और फोर्थ पॉइंट, इस वीडियो में मेरा फोकस off campus placement पे रहेगा। अगर आपका ऑन कैंपस प्लेसमेंट लग गया है तो कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत ही अच्छी बात है। बट फिर भी आप इस वीडियो को देख के ऑफ कैंपस जॉब पे भी फोकस कर सकते हो। हो सकता है आपको वहाँ पे सैलरी ज़्यादा मिले। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रैप अप होने के बाद अब हम मेन सेशन को स्टार्ट करते हैं। आपकी कोडिंग जर्नी में 4 इंपॉर्टेंट milestones हैं। सबसे पहला माइलस्टोन तो यह है कि आपको एक Programming Language सीखनी पड़ेगी। ये एकदम बेसिक है, बेयर मिनिमम है। Programming Language मतलब कि आपको Programming Language के बेसिक्स सीखने पड़ेंगे कि वेरिएबल्स क्या होते हैं, लूप्स कैसे काम करते हैं, क्लासेस क्या होती हैं, फंक्शंस एंड सो ऑन। अब सबसे इंपॉर्टेंट सवाल ये होता है कि हम सर कौन सी लैंग्वेज सीखें। तो कौन सी लैंग्वेज सीखने के लिए तो आपको सबसे पहले अपना एक डोमेन चूज करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे आपको डोमेन का थोड़ा बहुत ओवरव्यू दे देता हूँ। जो software development होता है, software development के मोस्टली 3 डोमेन्स होते हैं। सबसे पहला डोमेन है आपका web application development. Web application development में आपको frontend side होती है और दूसरी backend side होती है। सेकंड नंबर पे आता है आपका mobile application development और थर्ड नंबर पे आता है आपका AI ML, data science, ये सब। तो अगर आपका इंटरेस्ट वेब एप्लीकेशन में है और frontend side में है तो आपको जावास्क्रिप्ट पे फोकस करना चाहिए। अगर आपका इंटरेस्ट बैकएंड में है तो आप जावा या फिर पाइथन या फिर गोलैंग कोई भी एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग पे फोकस कर सकते हो।
जावा इसमें सबसे ज़्यादा पॉपुलर है और मैं पर्सनली जावा को बहुत रिकमेंड करता हूँ। अगर आपका इंटरेस्ट Mobile application development में है तो Mobile application development में भी दो पार्ट्स हैं। पहला तो यह है कि आप iOS devices के लिए ऐप बना सकते हो। तो अगर आप iOS devices के लिए ऐप बना रहे हो तो स्विफ्ट वहाँ पे एक ऑप्शन है, आपको स्विफ्ट सीखनी पड़ेगी। अगर आप एंड्रॉयड डिवाइसेस के लिए ऐप बना रहे हो तो वहाँ पे आप जावा या फिर कॉटलिन दोनों में से किसी एक से काम चला सकते हो। एकदम लास्ट में आता है आपका डाटा साइंस डोमेन। तो अगर आप डाटा साइंस डोमेन में इंटरेस्ट रखते हो तो यहाँ पे आपको पाइथन पे फोकस करना चाहिए। पाइथन की कम्युनिटी बहुत ही बड़ी है और आपको वहाँ पे सपोर्ट भी काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। अगर आपको पाइथन में कोई डाउट है या फिर अगर आप कोई डाटा साइंस का प्रोजेक्ट कर रहे हो और आप पाइथन को यूज़ कर रहे हो, आपको कोई डाउट आता है तो आपको बहुत जल्दी सपोर्ट मिलेगा। आप फॉरम्स पे पोस्ट कर सकते हो, स्टैक ओवरफ्लो पे पोस्ट कर सकते हो अपने क्वेश्चंस। तो मुझे लगता है कि यहाँ तक आपकी लैंग्वेज की चॉइस सॉर्ट आउट हो जानी चाहिए। अगर फिर भी कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर दो। और यहाँ पे लैंग्वेज सीखने का मतलब यह है कि आपको लैंग्वेज के बेसिक्स सीखने हैं, जैसे कि लूप्स क्या होते हैं, वेरिएबल्स क्या होते हैं, लैंग्वेज का सिंटैक्स क्या है, क्लासेस क्या होती हैं, क्लासेस के ऑब्जेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं। तो ये एकदम बेसिक टॉपिक्स हैं किसी भी लैंग्वेज के लिए। अब जो इतनी सारी लैंग्वेजेस हैं, जो मैंने आपको इतना सारा कंटेंट दिया है, अगर इसको मैं सॉर्ट करूं कि सबसे इजी लैंग्वेज कौन सी है और सबसे जल्दी आप कौन सी लैंग्वेज को यूज़ करके गेट स्टार्टेड कर सकते हो, तो मैं सबसे पहले यहाँ पे जावास्क्रिप्ट को रखना चाहूँगा। मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस में जावास्क्रिप्ट सबसे ईजी लैंग्वेज है स्टार्ट करने के लिए और जावास्क्रिप्ट से आप बहुत क्विकली एप्लीकेशन डेवलप कर सकते हो बहुत ही ईजी तरीके से। सेकंड नंबर पे पाइथन आती है और थर्ड नंबर पे जावा है। जावा और पाइथन जनरली सेम लेवल पे होती हैं, बट पाइथन को मैं थोड़ा पर्सनली ऊपर रख रहा हूँ क्योंकि पाइथन में कुछ चीज़ें आपको नहीं करनी पड़ती, कुछ चीज़ों के बारे में आपको नहीं सोचना पड़ता। जावा में आपको थोड़े बहुत टर्म्स हैं जो आपको सीखने पड़ेंगे और इस वजह से हो सकता है कि आपका जावा का लर्निंग कर्व थोड़ा ज़्यादा हो कंपेयर टू पाइथन। लैंग्वेज सीखने के बाद हम आगे बढ़ते हैं और सेकंड milestones पे पहुंचते हैं कि चलो अब हमने लैंग्वेज सीख ली, अब आगे क्या। तो लैंग्वेज सीखने के बाद आपको थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करना पड़ेगा और आपको डीएसए पे फोकस करना पड़ेगा। डीएसए मतलब कि data structures and algorithms. College में ये टॉपिक हमारे को पक्का पढ़ाया जाता है, हो सकता है कि हम ध्यान ना दें, मैंने भी ध्यान नहीं दिया था ज़्यादा। तो डीएसए जो है वो किसी भी कंप्यूटर प्रोग्राम के फंडामेंटल है। इसका एक सबसे सिंपल एग्जाम्पल है, आप सबको फैंटेसी ऐप्स के बारे में तो पता ही होगा, जैसे कि ड्रीम 11 है या फिर बाकी विंजो गेम्स हो गया या और भी बहुत सारी ऐप्स हैं। तो ये जितनी भी ऐप्स होती हैं इन सब में आपको एक लीडर बोर्ड देखने को मिलता है। तो अगर मैं आपसे सिंपल सा क्वेश्चन पूछूं कि लीडर बोर्ड बनाने के लिए आप कौन सा डाटा स्ट्रक्चर का यूज़ करोगे, तो इस टाइप के क्वेश्चंस का जवाब आपको पता होना चाहिए। और ये जो सारे के सारे क्वेश्चंस होते हैं ये डीएसए के डोमेन में ही आते हैं। तो आप डीएसए को प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर दो। आपको 15 दिन महीना भर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और इतने टाइम प्रैक्टिस करने के बाद आप एक फ्लो में आ जाओगे और आप एकदम मतलब फिर आपको कोई भी क्वेश्चन मिलेगा तो आप उसको सॉल्व कर दोगे।
प्रैक्टिस करने के लिए आप अपने college के बेसिक questions को, बेसिक प्रॉब्लम्स पे फोकस कर सकते हो, जैसे कि प्राइम नंबर निकालने का प्रोग्राम है या फिर फिबोनाची सीरीज निकालने का प्रोग्राम है। डीएसए को प्रैक्टिस करने के लिए ऑनलाइन बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं। कुछ प्लेटफॉर्म्स जो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि लीट कोड है, हैकर अर्थ है, हैकर रैंक है या फिर टॉप कोडर है। ये सारे के सारे प्लेटफॉर्म्स फ्री हैं, आप इनको जाके यूज़ कर सकते हो। ये जो प्लेटफॉर्म्स होते हैं इन पे questions होते हैं डीएसए के, और ये questions कैटेगराइज्ड होते हैं तीन कैटेगरी में। इजी लेवल के questions होते हैं, मीडियम लेवल के questions होते हैं और हार्ड लेवल के questions होते हैं। यहाँ पे आप जाके फ्री में अपना अकाउंट बना सकते हो और फ्री में questions को प्रैक्टिस कर सकते हो। ये पूरे coding की जर्नी में मुझे लगता है डीएसए ही एक ऐसा टॉपिक है जो शायद आपको थोड़ा डिफिकल्ट लगे। डिफिकल्ट इसलिए नहीं कि ये सीखना मुश्किल है, बल्कि डिफिकल्ट इसलिए कि डीएसए को सीखने का अंदर से मोटिवेशन नहीं आ पाता। जब हम डेवलपमेंट स्किल्स सीखते हैं तो हमारे अंदर एक इंटरनल फीलिंग होती है कि ये सीख के मैं कुछ कर सकता हूँ, मतलब कुछ प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता हूँ, कुछ क्रिएट कर सकता हूँ, दुनिया में कुछ वैल्यू क्रिएट कर सकता हूँ। बट डीएसए को सीखने के लिए इस टाइप का मोटिवेशन आना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। तो मैं आपको यहाँ पे 2-3 एग्जाम्पल्स लेके समझाता हूँ, जिससे आपको ये रियलाइज होगा कि डीएसए भी बहुत बड़ी स्किल है और डीएसए का भी बहुत ज़्यादा यूज़ होता है रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स में। तो आप सबने ऑनलाइन शॉपिंग तो करी है, तो ऑनलाइन शॉपिंग के टाइम पे आप पिन कोड डाल के अपनी डिलीवरी चेक कर सकते हो कि एक्सपेक्टेड डिलीवरी डेट क्या है। तो यहाँ पे शायद आपको जान के हैरानी हो, बट इंटरनली ये ग्राफ ट्रेवर्सल Algorithms को यूज़ करते हैं। अब ग्राफ ट्रेवर्सल एल्गोरिथम मतलब कि डीएफएस या बीएफएस को यूज़ करके ये पता लगाया जाता है कि जो आपका आइटम है वो जिस वेयर हाउस में है वहाँ से आपके पिन कोड तक पहुँचने में उसको कितना टाइम लगेगा। सेकंड एग्जाम्पल है फ्लाइट बुकिंग का। हम ऑनलाइन किसी भी वेबसाइट पे जाके फ़्लाइट्स को बुक कर सकते हैं। तो अगर मुझे दिल्ली से लंदन की फ़्लाइट बुक करनी है तो दिल्ली से लंदन जाने के लिए बहुत सारे पॉसिबल पाथ हो सकते हैं। डायरेक्ट फ़्लाइट भी हो सकती है या फिर कोई सिंगल स्टॉप की फ़्लाइट हो सकती है, मल्टीपल स्टॉप्स की फ़्लाइट हो सकती है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए भी इंटरनली ग्राफ ट्रेवर्सल Algorithms का यूज़ किया जाता है। तो अभी तो मैंने आपको सिर्फ दो ही एग्जाम्पल दिए हैं, बट ऐसे बहुत सारे रियल लाइफ एग्जाम्पल्स हैं जो कि एक्चुअल में बेसिक एल्गोरिथम्स को यूज़ करके आप किसी रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो। तो मुझे लगता है कि ये एग्जाम्पल्स आपको थोड़ा मोटिवेट करने के काम आएंगे और आप थोड़ा डीएसए पे फोकस करोगे। अगर आपको इन जनरल टॉपिक्स पे और इंटरेस्ट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर दो।
तो अब आपने Programming Language सीख ली और अब आपने DSA में भी प्रैक्टिस कर ली, तो इसके बाद आप अप्लाई करना स्टार्ट कर दो। यहाँ से आपका एप्लीकेशन की जर्नी स्टार्ट हो जाती है। आप अप्लाई करने के लिए लिंक्डइन पे जा सकते हो या फिर किसी एम्प्लॉय का रेफरल ले सकते हो, कंपनी की करियर वेबसाइट पे जा सकते हो। आपके पास 2-3 ऑप्शंस होते हैं अप्लाई करने के लिए। अभी तक हमने जिन टॉपिक्स पे भी बात करी है ये तो हो गया पार्ट 1। मैं पिछले 10 सालों से सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की जॉब कर रहा हूँ और मैंने एकदम ज़ीरो से स्टार्ट किया था और जो मेरी लास्ट कंपनी थी उबर, वहाँ पे मैं काफ़ी सीनियर पोजीशन पे था। और इन 10 सालों में मैंने बहुत सारे इंटरव्यूज़ दिए भी हैं और लिए भी हैं। किसी भी एक इंटरव्यूअर को कैंडिडेट से इतनी एक्सपेक्टेशंस तो होती हैं कि उसको DSA तो पता होगा। अब आपके मन में एक सवाल तो ज़रूर आना चाहिए कि मैं ऐसा क्या करूं कि मैं बाकी लोगों से अलग दिखूं। आपका जो रेज्यूमे है वो बाकी रेज्यूमे से बिल्कुल अलग होना चाहिए, तभी तो आपको इंटरव्यू की कॉल आने के ज़्यादा चांसेस हैं। वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपको ये बताया था कि इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपका बैकग्राउंड क्या है या फिर आपका college क्या है, बल्कि इस चीज़ से बहुत फ़र्क पड़ता है कि आपको कितनी स्किल्स आती हैं। तो अगर आपको बाकी कैंडिडेट से स्टैंड आउट करना है तो आपको अपने आप को थोड़ा अप स्किल करना पड़ेगा और आपको आने वाली 2 स्किल्स के बारे में भी सीखना पड़ेगा। इंडिया में हर साल 15 लाख स्टूडेंट्स ग्रेजुएट करते हैं। एक ऐसा स्टूडेंट जिसको एज ए फ्रेशर 40 लाख रुपए मिलते हैं, उसमें कुछ तो अलग होगा ना कंपेयर टू स्टूडेंट जिसको 6-7 लाख रुपए मिलते हैं। मतलब अभी आपको हैरानी हो रही होगी, मैंने पर्सनली ऐसे कैंडिडेट्स का इंटरव्यू लिया है जिनको एज ए फ्रेशर 40 लाख रुपए ऑफर किए गए हैं। मतलब माइंड ब्लोइंग, इतने पैसे देख के ना मतलब आंखों के सामने पैसे ही आ जाते हैं। जब मैंने इंजीनियरिंग कंप्लीट करी थी तब मुझे भी कोई ऑन कैंपस प्लेसमेंट नहीं आया था और मेरे ऑफ कैंपस करियर की जर्नी में ये दोनों स्टेप्स ने मेरी बहुत मदद करी। और मतलब अगर मैं ये दो काम नहीं करता तो शायद मैं आज उस लेवल पे नहीं पहुंचता जिस लेवल पे मैं पहुंच के आपके सामने ये वीडियो बना रहा हूँ। आपकी इस कोडिंग की जर्नी में थर्ड इंपॉर्टेंट milestones है application development पे फोकस करना। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको सॉफ्टवेयर डोमेन्स के बारे में बताया था, तो आपको जिस भी डोमेन में इंटरेस्ट है आपको उस डोमेन को सेलेक्ट करके उस पर्टिकुलर डोमेन में application development पे फोकस करना पड़ेगा। आपको ये समझना पड़ेगा कि उस पर्टिकुलर डोमेन में एप्लीकेशंस को कैसे डेवलप किया जाता है, application development का इकोसिस्टम क्या है। इकोसिस्टम मतलब कि आप एप्लीकेशन को कैसे डेवलप करोगे। कोड लिखना तो सिर्फ फर्स्ट स्टेप होता है। जैसे कि आप यहाँ पे एग्जांपल के लिए देख रहे हो, मेरे पास एक सैंपल कोड है जो हाइट और वेट के बेसिस पे आपका BMI निकाल के दे देता है। लेकिन अब नेक्स्ट स्टेप ये आता है कि आप इस कोड को कैसे एक एप्लीकेशन के फॉर्म में पैकेज करोगे और कैसे इस एप्लीकेशन को एक्सटर्नल यूज़र्स के लिए एक्सेसिबल बनाओगे कि आपकी एप्लीकेशन को कोई भी यूज़र यूज़ कर सके और वो अपने हाइट और वेट के बेसिस पे अपना BMI check कर सके।
डेवलपमेंट इकोसिस्टम में आपको मेनली दो तीन चीज़ों पे फोकस करना पड़ेगा। सबसे पहले तो आपको अपना एक डेवलपमेंट एनवायरनमेंट सेट करना पड़ेगा। डेवलपमेंट एनवायरनमेंट मतलब कि एक ऐसा एनवायरनमेंट जो कि आप अपने लैपटॉप पे क्रिएट करते हो और जिसको यूज़ करके आप एप्लीकेशन कोड कर सकते हो। अगर आपने अपने लैपटॉप पे एनवायरनमेंट क्रिएट नहीं किया है तो आप वहाँ पे कोड भी नहीं कर सकते। इस टॉपिक पे मैंने डिटेल में एक वीडियो बना रखा है, अगर आपको इंटरेस्ट है तो लिंक यहाँ कहीं और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। सेकंड स्टेप है, आपको software development के fundamentals को सीखना पड़ेगा। software development के कुछ फंडामेंटल कंसेप्ट्स होते हैं जो कि हर एक डोमेन पे अप्लाई होते हैं। जैसे कि जब हम स्कूल में होते हैं तो हमें कुछ बेसिक सिखाए जाते हैं जो कि हमारे पूरी लाइफ काम आते हैं। उसी तरीके से software development के लिए भी कुछ फंडामेंटल कंसेप्ट्स होते हैं जो कि हर जगह पे यूज़ होते हैं, चाहे वो डाटा साइंस हो, चाहे वो बैक एंड हो, frontend हो, कुछ भी हो। और कुछ दो तीन टॉपिक्स का मैं आपको एग्जांपल दे देता हूँ, जैसे कि वेब एप्लीकेशंस कैसे काम करती है, HTTP, HTTPS, REST APIs, domain names and so on. अगर आपको इन सारे टॉपिक्स में इंटरेस्ट है तो लिंक यहाँ कहीं और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। नेक्स्ट स्टेप है एक फ्रेमवर्क लर्न करना। आप जिस भी डोमेन में जाके एप्लीकेशन बिल्ड करोगे वहाँ पे आपको एक फ्रेमवर्क की नीड पड़ेगी। अगर आपका इंटरेस्ट frontend development में है तो रिएक्ट frontend development के लिए नंबर 1 फ्रेमवर्क है। अगर आपका इंटरेस्ट बैकएंड में है और आप स्पेसिफिकली जावा को यूज़ कर रहे हो तो आपको स्प्रिंग पे फोकस करना चाहिए। जावा में डेवलपमेंट के लिए स्प्रिंग सबसे टॉप में आता है। और अगर आप पाइथन को यूज़ कर रहे हो तो आपको जैंगो पे फोकस करना चाहिए। अभी मैं आपको जो भी फ्रेमवर्क्स बता रहा हूँ ये सारे के सारे फ्रेमवर्क्स दुनिया में एकदम टॉप में हैं और सबसे ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आपको इन्हीं में मिलती है। और डेवलपमेंट सीखने के बाद सबसे लास्ट स्टेप आता है किसी एक Demo Project पे काम करना। ज़रूरी नहीं है कि आप पहले यहाँ पे थ्योरी को सीखो और फिर प्रैक्टिकली जाके किसी एक प्रोजेक्ट पे काम करो। जैसे जैसे आप थ्योरी को लर्न करोगे वैसे वैसे आप उसको प्रैक्टिकली किसी एक प्रोजेक्ट पे अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि जो आपका Demo Project है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होना चाहिए या फिर उसमें इतने सारे फीचर्स होने चाहिए। इस चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपका जो Demo Project है वो एकदम सिंपल भी हो सकता है। जब मैं अपनी फर्स्ट जॉब सर्च कर रहा था और अप्लाई कर रहा था तो जिस प्रोजेक्ट पे मैं फोकस कर रहा था वो एकदम सिंपल प्रोजेक्ट था। जिस प्रोजेक्ट पे मैं काम कर रहा था उसमें सिर्फ एक ही फीचर था कि यूज़र आता था एक सिंपल लैंडिंग पेज पे और यूज़र कोई भी फाइल को चूज़ करके अपलोड कर सकता था। बस इतना सा काम था सिर्फ। लेकिन इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको बिना ध्यान हटाए किसी भी एक प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना है, उसको आधे में नहीं छोड़ना है। अगर आपने किसी चीज़ को आधे में छोड़ दिया तो दोबारा स्टार्ट करने में आपको बहुत ज़्यादा मेहनत लगने वाली है। हो सकता है जब आप इस roadmap को फॉलो करो तो आपको बहुत सारे टर्म सुनने को मिले, जैसे कि API development, API call, web app, React app, front end, back end. मतलब आपको इतने सारे टर्म सुन के कंफ्यूज नहीं होना है। जैसे कि आपको पता है इंडिया में जितनी भी लैंग्वेजेस हैं वो एक ही लैंग्वेज से डिराइव की गई हैं, संस्कृत से।
तो वैसे ही अगर आपने एक बार इन fundamentals पे फोकस कर लिया तो आप किसी भी टर्म्स के बारे में आपको पता हो जाएगा। आपको मतलब इस चीज़ की टेंशन नहीं होगी कि ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है। अभी आपको सिर्फ इन फंडामेंटल टॉपिक्स पे ही फोकस करना है। अगर फिर भी आपको किसी टर्म को लेके डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर दो। जब आप किसी डेवलपमेंट roadmap को फॉलो करते हो तो उसमें आपको सबसे बड़ा डाउट ये होता है कि जो भी आप कर रहे हो, जो भी आप सीख रहे हो, उसका कितना स्कोप है। आपको ये डर लगता है कि जो आप सीख रहे हो कहीं उसकी कोई वैल्यू ही ना रहे आगे जाके। आपको बहुत सारे नए नए ट्रेंड सुनने को मिलते हैं, जैसे कि आज के टाइम पे जो टॉपिक सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग है वो है ChatGPT। अब ChatGPT मतलब कि जनरेटिव AI। जब PUBG था मार्केट में तो उस टाइम पे गेम डेवलपमेंट बहुत चलता था। जब क्रिप्टो करेंसीज नई नई आई थी मार्केट में तो ब्लॉकचेन बहुत ज़्यादा ट्रेंड में था। तो इतने सारे ट्रेंड्स को देखते हुए आपको यहाँ पे अपना फोकस लूज नहीं करना है। आपको मेनली चार ही टॉपिक्स पे फोकस करना है। सबसे पहले आपको Programming Language सीखनी है, फिर आपको Programming Language को प्रैक्टिस करने के लिए DSA पे फोकस करना है, थर्ड नंबर पे आपको application development के बारे में समझना है और फोर्थ नंबर पे आपको किसी एक Demo Project पे काम करना है। अगर आपने इन fundamentals को सीख लिया, अगर आपने इन fundamentals पे थोड़ा टाइम इन्वेस्ट कर दिया, तो आने वाले टाइम में आप किसी भी ट्रेंड को फॉलो कर सकते हो और उसके मास्टर बन सकते हो। मतलब हो सकता है आप खुद अपना एक ट्रेंड बना दो। समरी के लिए मैंने इन सबको एक बार लिस्ट कर दिया है, आप यहाँ पे इनको देख सकते हो। अगर इन सब में कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर दो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो नीचे लाइक बटन पे अप्लाई कर दो, और आप चाहते हो कि इसी टाइप के वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहें तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। Thanks for watching guys, take care.